हाँ जी, ये देखिए आपकी भारी डिमांड पर हम लेकर आ चुके हैं कक्षा नौ का जो पेपर है विज्ञान का, एक ज़िले में हो गया था तो हमारे हाथ लग गया है पेपर, तो आपके लिए बता रहे हैं क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, तो जिन्होंने पहला वीडियो नहीं देखा है हमारा डाला हुआ वो ज़रूर देखें और ये भी देख कर जाएँ, आपके बहुत सारे क्वेश्चन मिलने के चांस हैं, तो फटाफट से देख लीजिए। और निर्देश में है तो इनमें समय बर्बाद नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट क्वेश्चनों की ओर चलेंगे। तो आपको पहले ही बोलते हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो के अपडेट टाइम से मिल सके। तो आइए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। अगर आपने वीडियो पर जल्दी से एक हज़ार व्यू करवा दिए तो आपको इसके सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करवा देंगे, इस उत्तर भी प्रोवाइड करवा देंगे। तो फटाफट से सारे क्वेश्चन देख लेते हैं। जब एक हज़ार व्यू हो जाएंगे तो इसके उत्तर सहित दूसरा वीडियो आ जाएगा आपके एग्जाम से पहले पहले। दो दिन की छुट्टी है तो आपका टारगेट है एक हज़ार व्यू करवाना है आपको कैसे भी। तो पहला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से किस घटना के कारण गर्मियों के दौरान मिट्टी के बर्तन में रखा पानी ठंडा हो जाता है? दूसरा है, निम्नलिखित में से कौन सा टिंडल प्रभाव दर्शाता है? थर्ड है, कार्बन का परमाणु द्रव्यमान कितना है? चार नंबर है, निम्नलिखित में से कौन सा सोडियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है? पाँच नंबर है, हाइड्रोजन का समस्थानिक कौन सा है? छः नंबर है, केंद्रक की खोज किसने की? सात नंबर है, अस्थि उदाहरण किसका है? नेक्स्ट है आपका आठ नंबर, यदि कोई वस्तु टी समय में एस दूरी तय करती है तो उसकी गति कितनी होगी? नौ नंबर है, राकेट रॉकेट किसके संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है? दस नंबर है, पृथ्वी के ध्रुवों पर गुरुत्वाकर्षण के कारण त्वरण का मान कितना होता है? ग्यारह नंबर है, कार्य करने की क्षमता क्या कहलाती है? बारह नंबर है, शक्ति का एसआई मात्रक क्या है? तेरह नंबर प्रश्न है, एक जूल कार्य कितना होता है? चौदह नंबर है, ध्वनि का संचरण निम्न में से किसमें नहीं हो सकता है? पंद्रह नंबर है, वर्मी कंपोस्ट कौन सा जीव बनाता है? सोलह नंबर है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, जिसमें पहला है, समस्थानिक वे परमाणु हैं जिनकी खाली जगह समान लेकिन खाली जगह भिन्न भिन्न होती है। दो नंबर है, ऑक्सीजन परमाणु की परमाणु संख्या कितनी होती है? थर्ड है, किन्हीं दो पिंडों के मध्य गुरुत्वाकर्षण बल का सूत्र कितना होता है? चार नंबर है, एकांक समय में होने वाले दोलनों की संख्या ध्वनि तरंग की क्या कहलाती है? सत्रह नंबर है, आपको कथन दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा कथन सत्य और कौन सा असत्य। पहला है, किसी पिंड में उसकी गति के कारण जो ऊर्जा होती है उसे स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। सेकंड है, किसी ध्वनि का तारत्व उसकी आवृत्ति पर निर्भर करता है।
थर्ड है, श्रव्य ध्वनि का परिसर बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक है। चार नंबर है, ब्रह्मांड की कुल ऊर्जा हमेशा स्थिर रहती है। पाँच नंबर है, तरंग दैर्घ्य का ऐसा ही मात्रक हर्ट्ज है। अब है अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, प्रश्न संख्या अठारह है, निम्नलिखित तापमानों को केल्विन इकाई में परिवर्तित करें। उन्नीस नंबर है, मिश्रण व यौगिक में अंतर लिखिए। बीस नंबर है, स्थिर अनुपात के नियम को परिभाषित कीजिए। इक्कीस नंबर है, रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की क्या सीमाएं हैं। बाईस नंबर है, समभारिक को परिभाषित करें। तेईस नंबर है, कोशिका का कौन सा अंगक बिजली घर है और क्यों। चौबीस नंबर है, शक्ति क्या है, एक वाट शक्ति को परिभाषित करें। पच्चीस नंबर है, ऊतक किसे कहते हैं, पादप ऊतक के विभिन्न प्रकारों के नाम लिखिए। छब्बीस नंबर है, चाल एवं वेग में अंतर लिखिए। सत्ताईस नंबर है, गति का प्रथम नियम लिखिए। अट्ठाईस नंबर है, एक वस्तु का द्रव्यमान दस केजी है, पृथ्वी पर इसका भार कितना होगा। उनतीस नंबर है, जब किसी वस्तु पर उसके विस्थापन की दिशा में बल लगाया जाता है तो किए गए कार्य को ज्ञात करने का सूत्र लिखिए। तीस नंबर है, प्रतिध्वनि शब्द से क्या तात्पर्य है, यानी कि इको ध्वनि से क्या तात्पर्य है। प्रतिध्वनि सुनने के लिए ध्वनि स्रोत से अवरोधक की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए। इकतीस नंबर है, ध्वनि तरंगों की प्रकृति अनुदैर्ध्य क्यों है। बत्तीस नंबर है, हम खेतों में खाद और उर्वरकों का उपयोग क्यों करते हैं। अब है लघुत्तरात्मक प्रश्न। तैंतीस नंबर है, निम्न के सूत्र लिखिए। पहला है सोडियम हाइड्रोक्साइड, दूसरा है एल्युमिनियम क्लोराइड। चौंतीस नंबर है, यदि किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉनों की संख्या आठ है और प्रोटॉनों की संख्या छह, तब परमाणु की परमाणु संख्या क्या है। नेक्स्ट और वह है परमाणु का आवेश क्या है। नेक्स्ट है, यदि तत्व का जेड और तीन हो तो तत्व की संयोजकता क्या होगी, तत्व का नाम भी लिखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अंतरिक्ष यान से एक सिग्नल को पृथ्वी तक पहुंचने में पाँच मिनट का समय लगता है, पृथ्वी पर स्थित स्टेशन से उस अंतरिक्ष यान की दूरी क्या है। आपको हिंट दे रखा है, प्रकाश का वेग सिग्नल की चाल बराबर तीन into ten power eight metre per second. Next है, बस की छत पर रखे सामान को रस्सी से क्यों बांधा जाता है। अड़तीस नंबर है, गुरुत्वाकर्षण के सार्वत्रिक नियम का क्या महत्व है। उनतालीस नंबर प्रश्न है, ऊर्जा संरक्षण का नियम क्या है। चालीस नंबर है, पंद्रह किलो द्रव्यमान की एक वस्तु चार मीटर पर सेकंड के एक समान वेग से गतिशील है, वस्तु की गतिज ऊर्जा कितनी होगी।
इकतालीस नंबर है, अनुरणन क्या है, इसे कैसे कम किया जा सकता है। बयालीस नंबर है, ध्वनि के वेग का सूत्र क्या है। किसी दिए हुए माध्यम में एक ध्वनि तरंग की आवृत्ति 200 हर्ट्ज तथा वेग 440 मीटर पर सेकंड है, इस तरंग की तरंग दैर्ध्य की गणना कीजिए। अब है निबंधात्मक प्रश्न। तिरालीस नंबर प्रश्न है, बोर के परमाणु मॉडल की सचित्र व्याख्या कीजिए अथवा थॉमसन के परमाणु मॉडल की सचित्र व्याख्या कीजिए। चौवालीस नंबर है, चौवालीस का पहला, किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा से आप क्या समझते हैं। वह है गतिज ऊर्जा का व्यंजक लिखिए। स है पाँच मीटर पर सेकंड के वेग से गतिशील किसी वस्तु सॉरी किसी एम द्रव्यमान की वस्तु की गतिज ऊर्जा पच्चीस जूल है। यदि इसके वेग को दोगुना कर दिया जाए तो इसकी गतिज ऊर्जा कितनी होगी। इसका जो अथवा का क्वेश्चन है उसको देखने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। और डिस्क्रिप्शन में हमारे व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, और जाइए ज्वाइन कर लीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट रहता है तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है seven eight double seven eight nine double six four eight, आप मैसेज कर दीजिएगा। अथवा के अंदर प्रश्न है, किसी वस्तु की स्थिति ऊर्जा से आप क्या समझते हैं। स्थिति ऊर्जा के लिए व्यंजक लिखिए। और स है, दस किलो द्रव्यमान की एक वस्तु को धरती से छः मीटर की ऊंचाई तक उठाया जाता है, इस वस्तु में विद्यमान ऊर्जा का परिकलन कीजिए और जी का मान nine point eight metre per second square है। पैंतालीस नंबर प्रश्न है, पराध्वनि क्या है, पराध्वनि के अनुप्रयोग लिखिए। अथवा पहला है, किसी ध्वनि तरंग की तरंग दैर्ध्य तथा आयाम से क्या अभिप्राय है। और वह है अनुदैर्ध्य तरंग तथा अनुप्रस्थ तरंग में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो ये थे सारे क्वेश्चन जो आपके ज़िले में भी आ सकते हैं। तो सभी प्रश्नों को देख लें, याद कर लें, रट लें। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें। तो जल्दी से जाइए, सारे प्रश्नों को देख लीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सभी को एग्जाम के लिए best of luck. Thank you.